तो मुझे काफ़ी सारे बच्चों के मैसेजेस आते हैं कि सर हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की vacancy कब आएगी, फारेस्ट गार्ड की कब आएगी, पटवारी की कब आएगी, ठीक है। तो उसका जो आंसर है वो आपके सामने ही है और ये जो कटिंग है ये आज की न्यूज़पेपर की है, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, पाँच लाख बेरोजगारों का बढ़ा दिया इंतजार। यस, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है कि सुक्खू सरकार ने पहली कैबिनेट में एक लाख नौकरियाँ देने का वादा किया था और दावा भी किया था, लेकिन ना ही वादा और ना ही दावा पूरा हुआ है। देखिए क्या लिखा हुआ है कि प्रदेश की कांग्रेस सरकार के पहले कैबिनेट में एक लाख नौकरियाँ देने के दावे का तो अभी कोई अता पता ही नहीं है, उल्टा रोजगार के लिए करीब पांच लाख बेरोजगारों का इंतजार फिलहाल बढ़ा दिया गया है। इसका कारण यह है कि दिसंबर में हुए पेपर लीक मामले की जांच के चलते राज्य कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को निलंबित करने से लगभग इकतालीस सौ सैंतालीस पदों के लिए भर्ती की प्रक्रिया अधर में लटक गई है। इन्हीं पदों पर भर्ती होने के लिए करीब पांच लाख अभ्यर्थी कतार में लगे हैं। कुछ ने आवेदन कर रखा था तो कुछ आवेदन करने वाले थे। पूर्व में कोविड नाइन्टीन के कारण भी डेढ़ साल तक भर्ती प्रक्रिया बंद रही थी। आयोग की ओर से आयोजित विभिन्न पोस्ट कोड की छंटनी परीक्षाएं हैं, उत्तीर्ण करने के बाद भी अभ्यर्थियों को दो साल से नियुक्तियां नहीं मिली है। यानी कि कुछ कैंडिडेट ऐसे भी थे जिन्होंने जो परीक्षाएं हैं, जो छंटनी परीक्षाएं हैं, वो उत्तीर्ण भी कर ली हैं, लेकिन अभी तक उनको नियुक्तियां नहीं मिली है। सरकारी नियमों की पेचीदगियों के कारण भर्तियों के कई मामले कोर्ट में हैं। इन्हें निपटाने के लिए सरकार की पहल कमजोर है। जनवरी में शिमला में सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू के सामने जेओआईटी के अभ्यर्थी अपना पक्ष रख चुके हैं। अब युवाओं के सब्र का बांध टूटने लगा है। राज्य कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर पहले भी विवादों में रहा था, तो पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह जी ने अपने कार्यकाल में कुछ पद जो पहले हमीरपुर बोर्ड में थे उसको बदलकर शिमला स्थित राज्य लोक सेवा आयोग वहां पर भर्ती करवाने के लिए बदल दिए थे। तो ये है आज की न्यूज, ठीक है। तो देखो सिंपल सी बात है कि कुछ परीक्षाएं ऐसी है जो कि अभी होनी थी, ठीक है, कुछ परीक्षाएं ऐसी है जो कि परीक्षाएं हो चुकी है लेकिन उसकी डॉक्यूमेंटेशन नहीं हुई है, और कुछ परीक्षाएं ऐसी है जो अभी कोर्ट में फंसी हुई है। तो यहां से आप आइडिया लगा सकते हैं कि अभी जो आने वाली वैकेंसीज है वो कितनी लेट हो जाएगी, क्योंकि अभी पीछे वाला इतना काम है वही नहीं अभी क्लियर हो पा रहा, तो आगे वाली वैकेंसीज कैसी आएगी, ठीक है। तो यहां पर और क्या लिखा हुआ है कि पुलिस सब इंस्पेक्टर समेत विभिन्न श्रेणियों के सोलह सौ सैंतालीस पदों पर होनी है परीक्षाएं, जो कि अभी लास्ट में दिसंबर, आई थिंक दिसंबर, नवंबर दिसंबर में फॉर्म फिल हुए थे। तो वहां पर हिमाचल प्रदेश सब इंस्पेक्टर, ठीक है, HRTC Conductor वगैरह, फायरमैन वगैरह, तो इन वैकेंसियों की जो थी वो फॉर्म फिल हो चुके थे, लेकिन अभी उनके एग्जाम होने थे, ठीक है, तो अभी वो भी नहीं हुए हैं। क्लियर है। और कुछ ऐसी परीक्षाएं हैं जैसे कि जेओआईटी वगैरह, तो उनके मामले जो है वो कोर्ट में फंसे हुए हैं।
ठीक है। तो यहाँ से आ, मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं कि अभी आप हमारे हिमाचल प्रदेश की जो वैकेंसीज आने वाली है उनके भरोसे आप नहीं बैठ सकते। अभी आपको करना क्या है, मैं आपको छोटी सी सलाह दूंगा। अभी आपको सेंटर जो लेवल के एग्जाम होते हैं वहां पर भी आप अभी जा सकते हैं। जैसे कि अभी एमटीएस वगैरह निकला हुआ है, ठीक है, यानी कि जो एसएससी वगैरह है, तो वहां पर काफ़ी सारे एग्जाम जो है वो निकलते रहते हैं। तो आप हिमाचल के अलावा, ठीक है, जो सेंटर में एग्जाम निकलते हैं वहां पर भी आप गो थ्रू कर सकते हैं। क्लियर है? तो ऐसी न्यूज़ से डीमोटिवेट नहीं होना है, अपनी तैयारी को जारी रखना है, क्योंकि जैसे ही नोटिफिकेशन आ गई, ठीक है, तो आपको इतना प्रिपेयर होकर रहना है कि जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आए आपको वो एग्जाम डेफिनेटली निकालना ही निकालना है, ठीक है। तो पढ़ाई से दूर नहीं होना है, पढ़ाई आपको अपनी डेली रूटीन में ऐड करनी ही करनी है, ठीक है। जिस प्रकार से आप पहले करते थे उसी प्रकार से आपको अभी भी पढ़ाई करते रहना है। क्लियर है? यस, ठीक है। डीमोटिवेट आपको नहीं होना है, ठीक है। चलिए, जय हिंद।